तो उनसे प्रयाग शुक्ल से कहा कि मैं हैरान हूँ कि विदेशी साहित्य के बारे में मेरी इतनी दिलचस्पी है, फिर भी मैं कभी अफ्रीकी लेखकों के बारे में इतना नहीं जान सका। उसमें मेरे अलेक्स लगुमा और नुगुगी और वोले सोयिंका तीनों पर नोट्स थे अलग अलग, इतनी मोटी फाइल थी। और ये गोरखपुर में रहते हुए इस नौजवान ने कैसे इतना सब काम कर लिया। तो मैंने बताया कि नहीं, मेरी दिलचस्पी थी। तो उन्होंने कहा कि फिर ऐसा है कि अलेक्स लगुमा का इंटरव्यू आप करेंगे। फिर मैंने कहा कि ठीक है, मैं कर दूंगा। तो जब बाहर हम आए तो प्रयाग जी ने हमसे धीरे से कहा कि आनंद जी आपके साथ मैं भी चल सकता हूँ। हमने कहा अरे बिल्कुल, आप क्यों नहीं चलेंगे। तो प्रयाग जी भी साथ गए। वो इंटरव्यू मेरा छपा, कवर स्टोरी दिनमान की वो कवर स्टोरी थी। तो मेरी पहली ही रचना दिनमान की कवर स्टोरी बन गई और ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात थी और मेरे परिचितों के लिए भी बहुत बड़ी बात थी, क्योंकि उन दिनों इतनी ईर्ष्या और नहीं तो सब लोग बहुत खुश हुए। और सबसे बड़ी बात देखिए, आज का अगर कोई संपादक होता ना तो मेरा प्रवेश ही वर्जित कर देता अपने कार्यालय में, क्योंकि संपादक से ज्यादा मैं जान रहा था ना कि अगर आप ज्यादा जानकार हो या तो अपनी जानकारी छिपाए रहिए, लेकिन अगर आपने प्रकट किया तो आपका पता कट जाता है। जेएनयू में छात्रों के पास सवाल भी बहुत होते हैं, कम से कम ये परंपरा यहाँ की रही है, आजकल कैसी है मैं नहीं कह सकता, लेकिन जेएनयू के पहले, दूसरे, तीसरे बैच तक तो मैं बराबर आता था। मेरे बहुत सारे मित्र यहाँ थे। उन दिनों केवल पेरियार हॉस्टल और गोदावरी हॉस्टल ही थे। EMERGENCY के दौरान भी यहाँ छात्रों का एक अच्छा आंदोलन था, उस समय इंदिरा गांधी की तानाशाही के खिलाफ, और काफी दमन चक्र यहाँ चला था। और बहुत सारे अध्यापक थे जिन्होंने छात्रों की खूब मदद भी की थी उस समय। जेएनयू आना अपने आप में एक मेरे लिए खुशी की बात है। बहुत पहले, जिस समय मैं शायद इंटरमीडिएट का छात्र रहा हूँगा, एक किताब मुझे पढ़ने को मिली, अनुवाद था, नेमीचंद जैन जी का अनुवाद था, और वो जूलियस फ्यूचिक की किताब थी, फांसी के तख्ते से।
और उस अनुवाद को पढ़ने के बाद, चूंकि नेमीचंद जैन जी एक नाटककार थे और नाट्य विधा पर ही उनका लेखन होता था, साहित्यकार थे, लेकिन बराबर ये बात घूमती रही दिमाग में कि जूलियस फ्यूचिक को उन्होंने क्यों चुना अनुवाद के लिए। तो उसके बाद और भी बहुत सारी पुस्तकें ऐसी मिलती गईं, जैसे अमृत राय ने जो अनुवाद किया था समर गाथा का, आदि विद्रोही, स्पार्टकस जो उपन्यास था उसका, फिर भीष्म साहनी ने बहुत सारे अनुवाद किए। और ये हमसे पहले की पीढ़ी के लोग थे और हमारी पीढ़ी के लोगों में भी Vishnu Khare से लेकर के और मंगलेश डबराल तक इन लोगों ने कई पुस्तकों के अनुवाद किए। मंगलेश डबराल ने हरमन हेस की बहुत प्रसिद्ध पुस्तक है सिद्धार्थ, उसका अनुवाद किया था। मेरे समकालीनों में त्रिनेत्र जोशी, प्रभाती नौटियाल, मोहन थपलियाल, ये सब लोग अलग अलग भाषाओं से हैं। स्पेनिश से प्रभाती नौटियाल ने, चीनी भाषा से त्रिनेत्र जोशी ने, जर्मन से मोहन थपलियाल ने, इन लोगों ने जो अनुवाद किए वो भी काफ़ी महत्वपूर्ण माने जाते हैं। आपके यहाँ ही वरयाम सिंह जी ने बहुत सारे अनुवाद किए, यहीं की पढ़ी हुई रंजना सक्सेना के अनुवाद। इन सब लोगों के अनुवाद में एक सामाजिक सरोकार दिखाई देता है। जो जो नाम मैंने लिए हैं उनमें सब में एक सामाजिक सरोकार दिखाई देता है। इसलिए मैं अकेला वह व्यक्ति नहीं हूँ जो इस तरह का काम कर रहा है। मुझे इन्हीं लोगों ने रास्ते दिखाए हैं जो हमारे पहले की पीढ़ी के थे, चाहे वो नेमचंद जैन हो या भीष्म साहनी हो या कुंवर नारायण हो। इन्होंने, कुंवर नारायण जी ने बहुत सारे अच्छे अनुवाद किए। रघुवीर सहाय ने बहुत चुनी हुई कविताएं और वो निश्चित रूप से एक प्रगतिशील धारा की ही कविताएं थी, उसका अनुवाद किया। आपके विश्वविद्यालय में इस समय चीनी विभाग में एक शिक्षक हैं, प्रोफेसर शायद होंगे, प्रोफेसर BR दीपक। उन्होंने पूरे दुनिया के परिप्रेक्ष्य में बात कर रहे हैं। चीन के एक अनुवादक जिन्होंने कालिदास का अभिज्ञान शाकुंतलम, विक्रमोर्वशीयम और हमारे यहाँ जो दो एपिक हैं महाभारत और रामायण, उसमें से रामायण का अनुवाद किया, और वो हैं ची शेन लिन, चीनी चीनी भाषा में उन्होंने किया यहाँ के ग्रंथों का अनुवाद, कुछ का संस्कृत से, कुछ का हिंदी से। BR दीपक ने उनके बारे में जो एक ग्रंथ लिखा है तकरीबन 700 पेज का, अनुवाद में जिन लोगों की भी दिलचस्पी है या जो लोग अनुवाद पर अध्ययन करना चाहते हैं उनको वह पुस्तक जरूर पढ़नी चाहिए, क्योंकि अनुवाद के कौन कौन से स्वरूप हो सकते हैं, अनुवाद करने में किस तरह की सावधानियां बरती जाएं, अच्छा अनुवाद क्या होता है, बुरा अनुवाद क्या होता है, सामाजिक सरोकार से जुड़ा अनुवाद क्या होता है, इन सारे विषयों पर बहुत विस्तार के साथ उस पुस्तक में लिखा गया है और वो पुस्तक प्रकाशन संस्थान से छपी है। वो अद्भुत किताब है अनुवाद के बारे में। देखिए, मैं टुकड़े टुकड़े में ही बात करूंगा, उसको आप लोग जोड़ लीजिएगा। मुझे कोई ऐसा अनुभव नहीं है कि एक मतलब क्लास में लेक्चर देने का कि एक तरह से मैं देता जाऊँ। अब आज का विषय में हमारे लिखा गया है अफ्रीकी साहित्य के विशिष्ट अनुवादक एवं वरिष्ठ पत्रकार। तो मैंने तकरीबन 30, 35 या 40 भी हो सकता है किताबें अनुवाद, संपादन और मूल लेखन मिला करके वहां करीब 35-37 किताबें हैं। इन 37 किताबों में 10 किताबें अफ्रीका से संबंधित हैं। तो ये जो 10 किताबें अफ्रीका से संबंधित हैं, तो अगर मेरे बारे में ये कहा जाता है कि अफ्रीकी साहित्य के बारे में मेरी विशेष दिलचस्पी थी, तो वो गलत भी नहीं है। बहुत सारे लोग मुझसे सवाल करते हैं कि अफ्रीका को ही आपने क्यों चुना अनुवाद के लिए। पहले तो अफ्रीका में मेरी दिलचस्पी क्यों हुई, बहुत संक्षेप में मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि जिस समय मैं इंजीनियरिंग का छात्र था, गोरखपुर में रहता था और वहाँ एक दुकान थी पीपुल्स पब्लिशिंग हाउस। तो पीपुल्स पब्लिशिंग हाउस में मास्को से छपी हुई तमाम पुस्तकें होती थीं और मैं चूंकि साहित्यिक रुचि बचपन से हो गई थी तो मैं उपन्यासों की तलाश में जाता था। वहाँ दास्तोवस्की, तुर्गनेव, गोर्की, इन लोगों के उपन्यास जो है बहुत सस्ते दामों में मिल जाते थे। तो वो सब, तो उन्हीं दिनों मुझे एक पुस्तक मिली जो पैट्रिस लुमुम्बा के बारे में थी। पैट्रिस लुमुम्बा कांगो के नेता थे, ब्लैक लीडर। कांगो बेल्जियम की कॉलोनी था और पैट्रिस लुमुम्बा आजादी की लड़ाई लड़ रहे थे।
वहां इलेक्शंस हुए, उसमें पैट्रिस लुमुम्बा की फ्रीडम पार्टी चुनाव जीत गई और उनको प्रधानमंत्री बनाया जाना था। प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति जो भी संविधान के अनुसार था, मतलब सर्वोच्च पद पर, और वो उस पर नियुक्त भी हुए, लेकिन किसी साजिश के तहत साम्राज्यवादियों ने उनको गिरफ्तार कर लिया और उनकी हत्या कर दी। तो पैट्रिस लुमुम्बा जिस समय जेल में बंद थे, उन्होंने संयुक्त राष्ट्र के महासचिव उस समय थे डैग हैमरशोल्ड, तो डैग हैमरशोल्ड को उन्होंने पत्र लिखा था और उन पत्रों का एक छोटा सा संकलन था जिसमें पैट्रिस लुमुम्बा ने बताया था, कहा था कि मेरी हत्या की जा सकती है और संयुक्त राष्ट्र को दखल देना चाहिए। उस समय में बाइपोलर वर्ल्ड था, द्विध्रुवी, यानी एक धुरी पर अमेरिका था, एक धुरी पर रूस था, और एक दोनों के बीच जबरदस्त प्रतिद्वंदिता चल रही थी। पैट्रिस लुमुम्बा कोई कम्युनिस्ट नहीं थे, एक डेमोक्रेटिक व्यक्ति थे, लेकिन साम्राज्यवाद के खिलाफ थे। और उस समय जो भी साम्राज्यवाद के खिलाफ होता था वो अमेरिका की निगाह में उसे कम्युनिस्ट मान लिया जाता था कि अगर ये साम्राज्यवाद के खिलाफ है तो निश्चित रूप से कम्युनिस्ट है। वो साम्राज्यवाद के खिलाफ थे, जनता के भी शोषण के खिलाफ थे नेचुरली, और जनपक्षधर उनकी राजनीति थी जो मोटे तौर पर कम्युनिस्टों के करीब जा सकती थी, लेकिन किसी भी तरह से वो कम्युनिस्ट नहीं थे। उन्होंने अपने वक्तव्यों में भी बताया था कभी कम्युनिस्ट नहीं थे, लेकिन उनकी हत्या हो गई। तो मुझे बहुत हैरानी हुई कि जो व्यक्ति बता रहा है कि मेरी हत्या हो सकती है और संयुक्त राष्ट्र बचा नहीं पाया इतना सब, इतनी चेतावनी के बावजूद, तो वहां से अफ्रीका की खिड़की मेरे लिए खुल गई और मैं धीरे धीरे अफ्रीका की राजनीति और अफ्रीका के साहित्य के बारे में अध्ययन करने लगा। उस अध्ययन के क्रम में मुझे लगा कि हम लोग जो तमाम यूरोप का साहित्य देखते हैं, एक्चुअली कई सारी बातें धीरे धीरे जो उस समय परिभाषित नहीं हो रही थी, जो बातें दिमाग में चल रही थी उन्हें मैं परिभाषित नहीं कर सकता था कि ये क्या सोच के मैं कर रहा हूं। लेकिन आगे जाकर के उसको मैंने जब परिभाषित किया तो शायद दिमाग में कहीं रहा हो कि यह जो मानसिकता हमारी बनी हुई है यूरोसेंट्रिक होने की, उसको छोड़ा जाए। और आगे बड़े होने पर अध्ययन करने पर लगा कि ये जो कोलोनाइजेशन हमारे माइंड का हुआ है, शायद उसके खिलाफ इन चीजों को पढ़ने के बाद कोई उथल पुथल चल रहा था, यानी how to decolonize our mind, सारा मुद्दा यहाँ आकर के रुक गया था। और माइंड के डीकोलोनाइजेशन, चूंकि हम 200 साल तक ब्रिटेन के गुलाम रहे हैं, तो हमारी पूरी सोच एक कॉलोनियल हो गई। और इसका कभी हमारी तरफ से कोई आज़ादी मिलने के बाद भी, राजनीतिक आज़ादी जो 1947 में मिली, उसके बाद भी कभी सचेत प्रयास हमारी तरफ से नहीं हुआ डीकोलोनाइज करने का अपने माइंड को। ये प्रयास तो नहीं ही हुआ, उल्टे 1990 में जब ग्लोबलाइजेशन हुआ तो हमारा रिकोलोनाइजेशन हो गया हमारे पूरे माइंड का। एक तो हम पहले से ही कोलोनाइज मानसिकता से थे, वो हम डीकोलोनाइज हो भी नहीं पाए, ऊपर से ये रिकोलोनाइजेशन, मतलब जैसे करेला वो भी नीम पर चढ़ गया, ऐसी हालत हो गई। तो मुझे लगता था कि ये जो साहित्य है तीसरी दुनिया के देशों का, और खासतौर से अफ्रीका का साहित्य, अफ्रीका के साहित्य को जब हम पढ़ते थे तो एक उसके साथ तादाद में स्थापित होता था, हम आइडेंटिफाई कर लेते थे उनके कैरेक्टर्स के साथ बहुत सारे उसको, क्योंकि उनकी स्थितियां हमारी स्थितियां काफी हद तक मिलती जुलती थी। हमारा देश भी कृषि प्रधान, अफ्रीका के सारे देश भी लगभग कृषि प्रधान थे। हम भी कॉलोनियल औपनिवेशिक गुलामी को झेल चुके थे, वो भी झेल चुके थे। और खैर उन्होंने तो बहुत ज्यादा, अफ्रीका में तकरीबन 54 देश हैं। आज मई दिवस है ना, आज मई दिवस है, 1886 या 85 शिकागो, 86, 1886 में शिकागो में ये मतलब मजदूरों का जो आंदोलन हुआ था, ये भी बहुत महत्वपूर्ण दिन था। मुझे अभी अचानक इसलिए याद आया कि अफ्रीका के कोलोनाइजेशन की बात जो मैं बता रहा था, तो क्या इत्तेफाक है, एक तरफ इतना बड़ा संघर्ष चला 1886 में, और 1885 में दुनिया के 6-7 साम्राज्यवादी देश पूरे अफ्रीका महाद्वीप को बांटने में लगे थे अपने हिस्से में।
बर्लिन में बैठ करके। उन्होंने बल्कि एक तरह समझ लिया कि अफ्रीका का नक्शा टेबल पर जैसे बिछा लिया हो और कह दिया कि ये हमारा, ये तुम्हारा, ये तुम्हारा, ये तुम्हारा। और ये देश कौन थे? ब्रिटेन, फ्रांस, इटली, पुर्तगाल, बेल्जियम, स्पेन और एक देश कोई छूट रहा है, जर्मनी। 7 देशों ने, और इसमें सबसे बड़ा हिस्सा मिला ब्रिटेन को और फ्रांस को। ये आप अफ्रीका का नक्शा अगर उठाएंगे तो सहारा डेजर्ट से नीचे जो है, सहारा डेजर्ट से नीचे और नक्शे में नीचे आएंगे जहां से दक्षिण अफ्रीका शुरू होता है, वहीं एक जाम्बेजी नदी बहती है। तो सहारा मरुस्थल से नीचे जाम्बेजी नदी के बीच वाला जितना हिस्सा था वो सारा इन लोगों ने आपस में बांट लिया। केन्या, नाइजीरिया, उगांडा, ये मलावी, ये सारे देश ब्रिटेन के उसमें गए। और पश्चिम अफ्रीका के बहुत सारे देश जो है, आइवरी कोस्ट, सेनेगल, तोगो, ये सब देश जो है फ्रांस के हिस्से में गए। अंगोला, मोजाम्बिक और गिनी बिसाऊ, ये 3 देश जो थे पुर्तगाल ने ले लिए। इस तरह से बहुत एक इसको इतिहास में कहा गया स्क्रैम्बल फॉर अफ्रीका, अफ्रीका की लूट खसोट, अगर आप बहुत उसको हिंदी में कहें तो ये स्क्रैम्बल फॉर अफ्रीका था साम्राज्यवादी देशों द्वारा। तो मैंने देखा कि केन्या, नाइजीरिया, उगांडा, ये जितने भी ब्रिटिश उपनिवेश थे उनकी बहुत सारी स्थितियां हमारी स्थितियों से मिलती जुलती रही हैं, क्योंकि हम भी ब्रिटिश उपनिवेश थे। यहाँ तक कि केन्या में मैं गया रेलवे स्टेशन वहां नैरोबी के देखने के लिए कि कैसा है, तो सब कुछ लग रहा था जैसे मैं गोरखपुर के रेलवे स्टेशन पर घूम रहा हूँ। और वहां की रेलवे कॉलोनी देखने गया, हूबहू वैसे ही सारे क्वार्टर और सब कुछ बने हुए थे जैसे गोरखपुर की रेलवे कॉलोनी थी। तो बहुत सारी चीजें मिलती जुलती रही हैं, वो चाहे नाइजीरिया हो या केन्या हो या उगांडा हो तो या मलावी हो, इन लोगों के ये देश जो है, कम से कम दो देशों में तो मैंने ऐसा देखा, नाइजीरिया और केन्या में। तो इनके साहित्य ने भी बहुत प्रभावित किया। जैसे नाइजीरिया के लेखक हैं चिनुआ अचेबे और या वोले सोयिंका, जिनको नोबेल प्राइज मिला वोले सोयिंका को। तो चिनुआ अचेबे के जितने उपन्यास हैं, No longer at ease, things fall apart, a man of the people, arrow of God, चार ऐसे उपन्यास है जो धड़ाधड़ लिखे गए थे और काफी चर्चित हुए थे। तो इन उपन्यासों को अगर आप पढ़ें तो वहाँ का पूरा जनजीवन ऐसा लगता है जैसे भारत के किसी गांव का जनजीवन है। चौपाल में बैठ के लोग जिस तरह से बातचीत करते हैं उसी तरह वहां के लोग बातचीत कर रहे हैं और सारा कुछ मिलता जुलता है। केवल एक चीज है जो केन्या में भी नाइजीरिया में भी नहीं उस तरह मिलती कि क्रिश्चियनिटी का जो दबदबा था वो यहाँ उस तरह से नहीं दिखाई दी। बाकी सब चीजें वैसी ही मिलती जुलती थी। उस पर तो केन्या के एक विचारक ने कहा भी था, हालांकि लोग कहते हैं कि वो जोमो केन्याटा का कथन है, लेकिन जोमो केन्याटा का कथन नहीं है, किसी और का कथन है कि जब अंग्रेज आए यहाँ हमारे यहाँ तो उनके हाथ में बाइबल थी और हमारे पास जमीन थी, लेकिन कुछ ही दिनों बाद हमारे हाथ में बाइबल आ गई, उनके पास हमारी सारी जमीन चली गई। तो इससे पता चलता है कि किस तरह से उपनिवेशवादियों ने काम किया। ये सब सोच करके मेरे दिमाग में आया कि वहां के साहित्य को हिंदी में मैंने देखा कि हिंदी में स्टीफन ज़्वेइग और यूरोप के बहुत सारे लेखकों के बहुत सारे अनुवाद उपलब्ध थे, लेकिन किसी भी अफ्रीकी लेखक का उपन्यास मैंने हिंदी में नहीं देखा था। जब मैंने हिंदी में अफ्रीकी साहित्य पर लिखना शुरू किया तो आलोचना पत्रिका है जो नामवर सिंह संपादित कर रहे थे उन दिनों, और 1970 में मैंने पहला लेख अफ्रीकी कथा साहित्य पर लिखा। वो बहुत लंबा लेख था, करीब 6-7 हजार शब्दों का था, अफ्रीकी कथा साहित्य, अफ्रीकी कथा साहित्य की आधुनिक प्रवृत्तियां। इस पर नामवर जी ने कहा कि कोई तो लिखता ही नहीं है अफ्रीका पर, और तुमने इतना लंबा लेख लिख दिया। हमने कहा देखिए कैसा है। तो वो लेख काफी लोगों ने पसंद किया था और उसके जरिए अफ्रीकी साहित्य का मैंने उस समय बहुत गंभीरता के साथ लोग आलोचना पत्रिका पढ़ते थे। अब पता नहीं कितनी गंभीरता है, मैं खुद भी नहीं कभी पढ़ पाता है। उस लेख को लोगों ने पढ़ा और लोगों के अंदर एक दिलचस्पी पैदा हुई। फिर मैंने भी जब देखा कि लोगों की दिलचस्पी है तो मैंने अफ्रीका पर लिखना शुरू किया और अफ्रीकी साहित्य में से भी उस साहित्य को ढूंढ करके निकालना शुरू किया जो जिसकी प्रासंगिकता हमारे पाठकों को, हिंदी के पाठकों को।
अगर वह प्रासंगिकता नहीं है, अगर बहुत जटिल विषय है जिसका जैसे है उनके ट्राइबलिज्म पर भी कुछ उपन्यास हैं, उस तरह का ट्राइबलिज्म के साथ हम तालमेल नहीं बैठा पाते, तो उनको मैंने किनारे कर दिया। उन्हीं रचनाओं को मैंने चुना, उन्हीं कृतियों को चुना जो भारत का पाठक जो है, हिंदी का पाठक जो है, जिसके साथ अपना तालमेल स्थापित करते हैं। इसी तरह वहाँ केन्या के ngugi wa Thiong'o जो उपन्यासकार तो अच्छे नहीं हैं, बहुत अच्छे विचारक भी हैं, आप सब लोग जानते ही हैं। उनकी भाषा और संस्कृति के बारे में उनके जो विचार हैं, उनको पढ़ते समय हमेशा ये लगता है जैसे भारत के बारे में कोई लिख रहा हो। उनका जो उपन्यास है जो मैंने अनुवाद किया, पेटल्स ऑफ ब्लड, खून की पंखुड़ियां के नाम से, वैसे उनके जितने भी उपन्यास हैं उस सबकी पृष्ठभूमि में किसान आंदोलन किसी न किसी रूप में मौजूद है, क्योंकि माऊ माऊ आंदोलन के नाम से केन्या में एक बहुत जबरदस्त किसान आंदोलन हुआ था जिसने ब्रिटिश उपनिवेशवादियों को हिला दिया था। और जैसे हमारे यहाँ शहीद भगत सिंह थे, वैसे ही उनके एक लीडर थे, शहीद भगत सिंह तो नहीं, जैसे बिरसा मुंडा को हम याद करते हैं, उसी तरह से उनके यहाँ के एक जुझारू किसान नेता थे देदान किमाथी। तो देदान किमाथी पर एक नाटक भी लिखा है मैं न्गुगी वा थियोंगो ने, और the return of Dedan Kimathi. तो न्गुगी के उपन्यासों में किसान आंदोलन केंद्र में मिलता है बराबर, आप देखेंगे। और वो माऊ माऊ आंदोलन और पेटल्स ऑफ ब्लड में भी आपको मिलेगा कि जो लोग अंग्रेजों को भगाने के आंदोलन में शहीद हुए, जिन्होंने अपना सर्वस्व न्यौछावर कर दिया, आजादी मिलने के बाद वो वहीं के वहीं पड़े रह गए। और जो लोग उस समय अंग्रेजों की दलाली कर रहे थे वो मंत्री बन गए और बड़े बड़े पदों पर चले गए। तो ये सारी चीजें ऐसी थी कि भारत की तस्वीर इसमें दिखाई देती थी जो। तो इसलिए मैंने जैसे ही पढ़ा ये किताब पेटल्स ऑफ ब्लड, 70s में छपी थी, अर्ली 70s में, उस समय कंप्यूटर नहीं थे, मैंने उसका वो शुरू कर दिया ट्रांसलेशन। मैंने सोचा इस किताब को जरूर हिंदी में आना चाहिए, लोगों को पढ़ना चाहिए, तो अद्भुत किताब है। और मैं हाथ से नहीं लिखता हूँ, बहुत कम लिखता हूँ, मैं सीधे डिक्टेशन देता हूँ, टेक्स्ट सामने रख करके और टाइपराइटर पर या उस पर। तो उन दिनों टाइपराइटर ही था, तो टाइपराइटर पर वो डिक्टेशन देते हुए मैंने करीब 30 पेज करा दिए, और 30 पेज करा दिए। उसके बाद फिर और कामों में लग गया, फिर वो किताब आ गई 70s में जो मैंने शुरू किया था। फिर 2018 में शायद ये है, हाँ 18 या 17 में उन्होंने कहा, बातचीत हुई गार्गी प्रकाशन के दिगंबर से, तो उन्होंने कहा कि आप इस उपन्यास को अगर करते हैं। हमने कहा कर तो रहा था मैं, लेकिन अब पता नहीं कहाँ है वो पेज। तो खैर मैंने बहुत ढूंढा ढूंढा तो टाइपराइटर से टाइप किए हुए पेज मिल गए, करीब 20-25 पेज थे। वो मैंने उनको, वो मैंने रख दिए, क्योंकि मैं नए सिरे से करने लगा था, बहुत बाद में वो मिले। आश्चर्य की बात यह है कि उस समय जब मैंने अपना इधर का अनुवाद पढ़ा और वो पेज जो मिल गए थे, जो गायब थे कहीं, उनको पढ़ा, तो मुझे हैरानी हुई कि ये एक ही व्यक्ति ने दोनों अनुवाद किए हैं। वो अनुवाद बहुत ही अच्छा था जो 15 साल पहले मैंने किया था, और इधर जो किया था वो अनुवाद उतना अच्छा नहीं लगा, और दोनों मैंने ही किया था। खैर मैंने वो बदल दिया, उस अनुवाद को पुराने वाले को ही रख लिया। लेकिन इससे मैंने सोचा ऐसा क्यों हुआ। मुझे लगता है ऐसा इसलिए हुआ कि जब मैंने पहली बार उस उपन्यास को पढ़ा तो मैं इतना ज्यादा चार्ज था उस उपन्यास को पढ़ करके कि वो तुरंत मैंने उसका अनुवाद करना शुरू कर दिया था। वो अनुवाद में भी वैसी ही मतलब तेजी और जितना चार्ज मैं था वो सारी के रिफ्लेक्शन, उसके अभिव्यक्ति उस अनुवाद में हो रही थी। तो मतलब ये मैं थोड़ा क्षेपक के तौर पर मैंने इस बात को बता दिया विषयांतर होते हुए कि कभी कभी ऐसा भी होता है कि एक ही चीज जो अनुवाद मैं कर रहा हूँ, कुछ दिन पहले जो किया था किसी खास मनस्थिति में किया गया अनुवाद और किसी अलग मनस्थिति में किया, कितना फर्क हो जाता है। ये तो अफ्रीका के संदर्भ में मैं ये बातें बता रहा हूँ। इसी तरह अफ्रीकी कहानियों का भी जो अनुवाद किया, हाँ उसमें मैंने अफ्रीकी कहानियों का जो संकलन मेरा है, अगर आप में से किसी को मिला होगा तो आप देखिएगा कि हर कहानी से पहले मैंने उस देश की सांस्कृतिक और राजनीतिक पृष्ठभूमि के बारे में लिखा है। वो जो पूरा सिनेरियो है उस देश का, कल्चरल और पॉलिटिकल सिनेरियो, उसकी जानकारी दी है और फिर वो कहानी दी है।
और मैं ये मानता हूँ, मेरा ये मानना है कि भारत में भी अगर आप तमिल कहानियों का अनुवाद कर रहे हो, मलयालम का अनुवाद कर रहे हो, कोई भारतीय भाषा की कहानियों का अगर संकलन छप रहा हो, तो अनुवादक को चाहिए प्रकाशक से बातचीत करके कि भाई या तो अनुवादक खुद लिखे या किसी से लिखवाए कि अगर तमिल कहानियां हैं तो तमिल के सांस्कृतिक जीवन के बारे में एक अगर टिप्पणी दे तो उससे कहानी की संप्रेषणीयता बढ़ जाती है, कम्युनिकेशन वो ज्यादा सरल हो जाता है। जैसे मैं आपको एक छोटा सा उदाहरण देता हूँ। दक्षिण अफ्रीका में जब रंगभेद नीति थी, सरकारी नीति, अपार्थाइड जिसको कहते हैं, तो 11 बजे रात में एक सायरन बजता था और जब सायरन बजता था तो जितने भी ब्लैक्स थे उनको तुरंत सड़क से कहीं जाके छिप जाना होता था। मतलब फिर व्हाइट की पुलिस आएगी सड़क पर तो एक भी ब्लैक दिखाई नहीं देना चाहिए, अगर दिखाई देगा तो उसे जेल में डाल देंगे। तो सायरन बजते ही वो पहले तो कोशिश वो करते थे कि 11 बजे से पहले अपने घर लौट जाएं, लेकिन नहीं लौट सके तो सायरन बजते ही वो करते थे। तो अब डेनिस ब्रूटस की कविताएं हैं। एक कविता संकलन का तो शीर्षक ही है साइलेंस नकल्स एंड बूट्स, लेकिन और भी बहुत सारी कविताएं हैं बहुत सारे कवियों को जिसमें सायरन की आवाज आती है और एक दहशत सी होती है। तो ठीक है, आप अगर अनुवाद कर रहे हैं तो सायरन की आवाज से जो दहशत पैदा हो रही है वो आपने अनुवाद कर दिया और जो पाठक है उसने पढ़ भी लिया, काफी कुछ संप्रेषित भी हो गया, वो दहशत संप्रेषित हो गई। लेकिन अगर उसको यह पृष्ठभूमि पता हो कि सायरन बजने का वहां क्या मतलब होता था, तो शायद उस कविता की संप्रेषणीयता और भी ज्यादा बढ़ जाएगी। इसलिए कोशिश ये होनी चाहिए जहां तक संभव हो कि जिस देश की कविताएं खास तौर पर, कविताओं में बहुत बारीकी और बहुत सूक्ष्म ढंग से बातें कही जाती हैं और आप अनुवाद कर रहे हो तो उसका एक सिनेरियो जो है कल्चरल और पॉलिटिकल भी अगर दे सकें तो पाठक के लिए संप्रेषणीयता होगी। तो ये जो उपनिवेश वाले देश थे, इनकी रचनाओं को का अनुवाद करने में ये बात मेरे दिमाग में चल रही थी। बस एक बात और कहूंगा, उसके बाद आप लोग सवाल अगर कर सकेंगे तो अच्छा रहेगा, मैं जवाब दूंगा। दक्षिण अफ्रीका के बारे में मैं बात करके अपने खत्म। दक्षिण अफ्रीका पर हमने बहुत लिखा, नेल्सन मंडेला जब अभी जेल में 7 साल उन्होंने बिताए थे, उस समय मेरा पहला आर्टिकल छपा था नेल्सन मंडेला पर। और उस समय संपादकों को, बहुत सारे संपादकों को ये भी नहीं पता था कि नेल्सन मंडेला किसी देश का नाम है या किसी व्यक्ति का नाम है। और वो 27 साल तक जेल में रहे, तो 27 साल मैं निरंतर लिखता रहा। मैं मूलतः पत्रकार हूँ। 1966 में मैंने पत्रकारिता की शुरुआत की थी और पत्रकार के रूप में ही मैंने बहुत सारी रिपोर्टिंग की है। जैसे बताया अभी हमारे साथी ने कि दक्षिण अफ्रीका के इलेक्शन की रिपोर्टिंग मैंने जनसत्ता के लिए की थी, वहाँ एक महीने रह करके। तो हिंदी का और कोई पत्रकार नहीं था मेरे अलावा, अंग्रेजी का भी कोई नहीं था। लेकिन हुआ जब जनसत्ता में लीक छपने लगा, एक दो दिन छपा, तो कुछ अंग्रेजी के पत्रकारों, अखबारों के मालिकों को शर्म लगी होगी कि हिंदी का आदमी तो चला गया, अंग्रेजी का कोई गया नहीं। तो हिंदू से एक सज्जन को भेजा गया था हमारे जाने के एक हफ्ते बाद। मलयालम से जरूर 2-3 लोग थे मलयालम, वहां दक्षिण अफ्रीका में। तो दक्षिण अफ्रीका के साहित्य में मेरी दिलचस्पी क्यों पैदा हुई, ये बता करके मैं अपनी बात खत्म करूंगा, क्योंकि दक्षिण अफ्रीका का इतिहास तो मैं नहीं बताने जा रहा हूं, वो बहुत ही दिलचस्प, कभी उस पर तो पूरा एक सेशन हो सकता है। लेकिन ये मैं जरूर बताना चाहता हूं कि दक्षिण अफ्रीका में 1948 में रंगभेद नीति को ऑफिशियल पॉलिसी बनाया वहां की सरकार ने, और वो नेशनलिस्ट पार्टी की सरकार थी। राष्ट्रपति थे फोरवुड, जिनके नाम की स्पेलिंग आप लिखेंगे तो फोरवर्ड होगा, VOERWRD, लेकिन उच्चारण है फोरवुड। तो वो राष्ट्रपति थे फोरवुड, उन्होंने ऑफिशियल पॉलिसी अपार्थाइड के बनाया। अपार्थाइड में रंग भेद नीति, काले और गोरे के बीच जो भेदभाव है वो मुझे लगा कि वहां की रंग भेद नीति के बारे में यहाँ के लोगों को जानकारी तो दी जाए, लेकिन साथ ही ये बताया जाए कि हमारे यहाँ जो रंग भेद नीति है वो तो दक्षिण अफ्रीका से भी गई गुजरी है। हम दक्षिण अफ्रीका के बायकॉट करने की बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर। हमने सबसे पहले दक्षिण अफ्रीका का बायकॉट किया संयुक्त राष्ट्र में, और संयुक्त राष्ट्र में हम कालों के अधिकार के लिए संघर्ष करते रहे ऑफिशियली भारत सरकार।
लेकिन हमारे यहाँ की जो वर्ण व्यवस्था है, दुनिया में किसी भी देश में इतनी घृणित वर्ण व्यवस्था नहीं है। कोई भी व्यवस्था ऐसी नहीं है जिसमें लेबर रूम में ही, प्रसूति गृह में ही कोई बच्चा पैदा हो और उसे अछूत घोषित कर दिया जाए। ये दुनिया में कहीं नहीं है। और इसके रेमिफिकेशंस क्या हैं, किस तरह से जो फासिस्ट सत्ताएं अपने को सत्ता में बनाए रखने के लिए या तानाशाह शासक जो है इस वर्ण व्यवस्था का सहारा लेते रहे हैं अतीत से लेकर के आज की तारीख तक। दक्षिण अफ्रीका में ब्लैक्स के साथ बहुत भेदभाव था, लेकिन व्हाइट्स के घरों में जाकर के ब्लैक मेड्स किचन में खाना बनाती थी, उनके लिए नाश्ता तैयार करती थी, बर्तन मलती थी, उनके बच्चों को मतलब आया के तौर पर वो ले जाती थी। लेकिन भारत में आप कल्पना नहीं कर सकते कि किसी दलित को आप अपने किचन में खाना बनाने के लिए रखते हैं। तो मैंने ये देखा कि यह तो इतनी घृणित व्यवस्था तो कहीं है ही नहीं है। इसलिए दक्षिण अफ्रीका के उपन्यासों को जो लोग संघर्ष कर रहे थे, और कुछ ऐसा संजोग भी होता गया कि दक्षिण अफ्रीका के लेखकों से बातचीत करने का मौका मिलता गया। जैसे 1970 में, हाँ 1970 में एफ्रो एशियन राइटर्स कॉन्फ्रेंस यहाँ दिल्ली में हुआ था। उसमें साउथ अफ्रीका से अलेक्स लगुमा आए थे, उनको लोटस प्राइज दिया गया था। तो साउथ अफ्रीका से अलेक्स लगुमा आए थे और दिनमान चाहता था कि अलेक्स लगुमा का इंटरव्यू हो, क्योंकि अलेक्स लगुमा के उस समय तक 3 उपन्यास छप चुके थे और अंतर्राष्ट्रीय ख्याति उनको मिल चुकी थी। साउथ अफ्रीका में तो रहते नहीं थे, एग्जाइल में थे वो लोग, लंदन में थे। रघुवीर सहाय जी संपादक थे, उन्होंने प्रयाग शुक्ल जी से कहा कि आप अलेक्स लगुमा का इंटरव्यू कर दें। अब प्रयाग शुक्ल के सामने बड़ी दिक्कत हुई कि अलेक्स लगुमा को तो उन्होंने नाम ही नहीं सुना था, तो कोई रचना भी नहीं पड़ी थी, तो इंटरव्यू कैसे करें। तो उन्होंने अपनी दिक्कत मंगलेश डबराल को बताई। अच्छा, हम लोग रोज शाम को काफी हाउस में मोहन सिंह प्लेस में बैठते थे, मंगलेश, दिनेश, प्रभाती, ये और बहुत सारे लोग। तो मैं दिन भर पढ़ता था अफ्रीकी साहित्य और फिर शाम को इन लोगों के साथ शेयर करता था, नोट्स लेता था और शाम को इन लोगों के साथ। तो मंगलेश ने सोचा कि हो सकता है कि आनंद को कुछ पता हो अलेक्स लगुमा के बारे में, तो बात करते हैं। तो प्रयाग शुक्ल से कहा कि आप शाम को आ जाइए, आनंद से बात करते हैं। तो मंगलेश ने मुझसे पूछे कि सुनो यार, तुम अलेक्स लगुमा के बारे में जानते हो? हमने कहा हाँ, खूब जानता हूँ। कहा कैसे? तो हमने 2-3 उपन्यास जो मैं उनका पढ़ चुका था, मैंने बताया कि ये है, और मैंने तो उन पर नोट्स भी बहुत लिए हैं। प्रयाग जी भी थे, तो प्रयाग जी ने कहा कि आप वो नोट्स लेकर के कल दिनमान कार्यालय आ सकते हैं। मैंने कहा कि आ जाऊंगा। तो मैंने वो सब नोट्स लेकर के मैं, अच्छा वो जो नोट्स थे वो गोरखपुर के थे, गोरखपुर में मैंने वो लिए थे अलेक्स लगुमा पर नोट्स। तो वो ले करके मैं गया। प्रयाग जी जब लेके मुझे रघुवीर साहब के पास गए, और ये मेरी पहली मुलाकात थी रघुवीर साहब से, या दिनमान के दफ्तर में जाने का मेरा पहला अवसर था, जबकि गोरखपुर से कुछ ही महीने पहले मैं आया था यहाँ फ्रीलांसिंग करने के लिए। और उस समय पता नहीं आप लोगों को दिनमान चूंकि काफी पहले बंद हो गया, आप लोगों को देखने का मौका नहीं मिला होगा, लेकिन दिनमान एक ऐसी पत्रिका थी जिसको हर कोई पढ़ना, हर कोई उसमें छपना चाहता था। और इसकी शुरुआत की थी अज्ञेय जी, सच्चिदानंद हीरानंद बादशाह, हिंदी के बड़े कवि अज्ञेय जी थे, और उन्होंने शुरुआत की थी साहित्यकारों में से बिल्कुल क्रीम लोगों को लेकर के उन्होंने संपादक मंडल बनाया था। और फिर बाद में रघुवीर सहाय ने भी उसी तेवर के साथ उसका संपादन किया। और सबकी इच्छा होती थी कि दिनमान में किसी का पत्र भी छप जाता था ना, तो उसको वो बिल्कुल बहुत सुरक्षित रखता था लोगों को दिखाने के लिए कि दिनमान में ही मेरा पाठकों के पत्र वाले में पत्र छपा है।
तो रघुवीर साहब ने फाइल के पन्ने पलटे और फिर वो ऐसे करके बैठे।
तो जब हम रघुवीर साहब के पास गए, वो फाइल लेकर बैठे, तो रघुवीर साहब ने फाइल के पन्ने पलटे और फिर वो ऐसे करके बैठ गए। तो उनसे प्रयाग शुक्ल से कहा कि मैं हैरान हूँ कि विदेशी साहित्य के बारे में मेरी इतनी दिलचस्पी है, फिर भी मैं कभी अफ्रीकी लेखकों के बारे में इतना नहीं जान सका। उसमें मेरे अलेक्स लगुमा और नुगुगी और वोले सोयिंका तीनों पर नोट्स थे अलग अलग, इतनी मोटी फाइल थी। और ये गोरखपुर में रहते हुए इस नौजवान ने कैसे इतना सब काम कर लिया? तो मैंने कहा कि मैंने बताया कि नहीं, मेरी दिलचस्पी थी। तो उन्होंने कहा कि फिर ऐसा है कि अलेक्स लगुमा का इंटरव्यू आप करेंगे। फिर उन्होंने, मैंने कहा कि ठीक है, मैं कर दूंगा।
तो जब बाहर हम आए तो प्रयाग जी ने हमसे धीरे से कहा कि आनंद जी आपके साथ मैं भी चल सकता हूँ। हमने कहा अरे बिल्कुल, आप क्यों नहीं चलेंगे। तो प्रयाग जी भी साथ गए। वो इंटरव्यू मेरा छपा, कवर स्टोरी दिनमान की वो कवर स्टोरी थी। तो मेरी पहली ही रचना दिनमान की कवर स्टोरी बन गई और ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात थी और मेरे परिचितों के लिए भी बहुत बड़ी बात थी, क्योंकि उन दिनों जितनी ईर्ष्या और नहीं तो सब लोग बहुत खुश हुए <laughs> मेरी रचना उसमें छपी देखिए। और सबसे बड़ी बात देखिए, आज का अगर कोई संपादक होता ना तो मेरा प्रवेश ही वर्जित कर देता अपने कार्यालय में, क्योंकि संपादक से ज्यादा मैं जान रहा था ना। तो वो संपादक इतनी, आज के संपादक इतनी हीन ग्रंथ से ग्रस्त हैं कि वो ज्यादा पढ़े लिखे, ज्यादा समझदार लोगों को अंदर ही नहीं आने देना चाहते। केवल साहित्य में नहीं, राजनीति उसमें सब जगह यही चल रहा है कि अगर आप ज्यादा जानकार हो या तो अपनी जानकारी छिपाए रहिए, लेकिन अगर आपने प्रकट किया तो आपका पता कट जाता है। तो स्थिति ये थी कि उसके बाद से फिर सहाय जी ने मुझे बुलाया और उन्होंने पूछा कि क्या आप राजनीति पर भी लिख सकते हैं अफ्रीका के? हमने कहा हाँ, क्यों नहीं। तो फिर 70 से 75 तक नियमित तौर से मैं, जब तक EMERGENCY नहीं लगी, दिनमान में लिखता रहा अफ्रीका की राजनीति पर। दक्षिण अफ्रीका के साहित्य के बारे में मैंने क्यों दिलचस्पी ली उसकी मैंने आपको ये जानकारी दे दी, और भी बहुत सारी बातें हैं, लेकिन उसके पीछे मूल बात यही थी कि वहाँ की रंगभेद नीति से मैं बहुत, रंगभेद नीति का जब तुलनात्मक अध्ययन भारत में जो दलितों के साथ हो रहा अन्याय देखा, तो उससे लगा कि ये तो कई गुना ज्यादा इस पर भी लिखा जाना चाहिए। इसलिए मैंने जो पहली किताब लिखी थी दक्षिण अफ्रीका पर, गोरे आतंक के खिलाफ काली चेतना, वो उपलब्ध नहीं है, वो नीला प्रकाशन ने छापी थी। तो उसकी भूमिका में मैंने इस बात को लिखा है, यहाँ की वर्ण व्यवस्था से उनकी रंगभेद नीति की तुलना करते हुए। मैं थोड़ा बहुत भावुक किस्म का हूँ। मेरे बच्चे और कभी कभी मेरी पत्नी भी हंसती हैं इस पर कि बहुत जल्दी आंख से आंसू आ जाते हैं। तो अनुवाद करते समय भी कुछ किताबें हैं, जैसे एक किताब है कल्याण मुखर्जी वाली किताब, Naxalism in the plains of Bihar, अंग्रेजी की किताब थी, और वो हिंदी में है Bihar में नक्सलवादी आंदोलन, लेखक है कल्याण मुखर्जी, राधाकृष्ण प्रकाशन ने प्रकाशित किया था।
उसमें रामेश्वर अहिर एक पात्र हैं, चरित्र हैं उस कथानक के, मतलब वो हैं थे जो डकैत थे और बाद में उनका बिल्कुल मेटामॉर्फोसिस हो जाता है, कायाकल्प हो जाता है और वो गरीबों के लिए संघर्ष में आते हैं और फिर वो वहाँ के नक्सलबाड़ी वाले संघर्ष को, जो नक्सलाइट पार्टी थी CPIML, उसके साथ वो जुड़ जाते हैं। तो उनका जब एनकाउंटर का जो वर्णन उसमें था, वो डिक्टेशन देते समय फिर मैं चुप हो गया और मैंने कहा क्या बात नहीं, और मेरी आंखें भर आई। कई बार कई प्रसंगों में ऐसा हुआ है। तो मतलब ये है कि विषय में डूबने की बात है कि अगर और वही काम हो सकता है इस तरह से जो आप अपने मन से कर रहे हो, जिसमें पैसा कहीं मैटर नहीं करता है। पैसे मिलते तो हैं अनुवाद के, लेकिन बहुत सारी जगह ऐसा है कि अगर ये पैसे ना भी दें तब भी कोई बात नहीं, ये अनुवाद होना चाहिए, ये पहुंचना चाहिए लोगों तक, इसलिए भी कई काम होते हैं। और जो मैंने रिजेक्ट किया उसमें तो बहुत सारे काम हैं। मैंने तो पुस्तकों को तो रिजेक्ट किया ही है। मैं आकाशवाणी से जब निकाला गया मैं, तो उस समय अच्छी सैलरी मिल रही थी, क्योंकि मैंने एक दिन देखा 74 में मैं निकाला गया था, तो मेरे पास सैलरी स्लिप पड़ी हुई थी, 1100 रुपये थे, लेकिन वो बहुत अच्छी सैलरी थी। और उसके बाद फ्रीलांसिंग जो मैंने शुरू की तो उसमें तो बहुत दिक्कत थी, कभी 150 रुपये, कभी 200 रुपये महीने के ऐसे होते थे। और लेकिन मैंने एक एडवर्टाइजिंग एजेंसी के लिए फ्रीलांस करना शुरू किया था, वो हेली रोड पर थी। वो तमाम एडवर्टाइजिंग एजेंसीज की एजेंसी थी जहां काम आते थे। उन्हीं दिनों रेल स्ट्राइक हुई थी और रेल स्ट्राइक से संबंधित DAVP जो होता है, directorate of audio visual publicity Bharat सरकार का, DAVP का बहुत सारा काम उनके पास आया कराने के लिए, लेकिन वो सब रेल स्ट्राइक के खिलाफ था कि कोई बता रहा है कि हड़ताल होने की वजह से मेरा बच्चा मर गया, गाड़ी नहीं आई, और कोई ऐसे इसी तरह के विज्ञापन थे। वो बहुत खुश थे। वो उन्होंने जैसे ही मैं पहुंचा उनके ऑफिस, जो कंपनी थी, कहा कि वर्मा जी आज तो आपके लिए बहुत काम है, आप यहीं बैठ जाओ, हम चाय वाय मंगाए थे, सब काम कर दो, अर्जेंट है और पैसे भी बहुत अच्छे हैं। अच्छा, एडवर्टाइजिंग एडवर्टाइजिंग एजेंसीज के पैसे बहुत अच्छे मिलते थे, उसमें पर वर्ड होता था, पर पेज या पर वैसे नहीं। अब पर वर्ड और भी ट्रांसलेशन में होने लगा, लेकिन उस समय उनका पर वर्ड जो था उस समय भी पुस्तकों के पर वर्ड से 10 टाइम्स ज्यादा था। और उनके पर वर्ड में जो वो होता था फिगर भी, जैसे 1025 2530, वो भी एक वर्ड गिना जाता था। तो कई होते जिसमें बहुत सारे आंकड़े होते तो उसके वैसे ही पैसे बन जाते थे, आपको लिख के केवल दे देना। तो मैं उस समय किशनगंज में जो रेलवे कॉलोनी है दिल्ली में, वहां वो रेल मजदूरों की हड़ताल के समर्थन में हमारे कुछ साथी थे, उनके साथ में जाया करता था। और वो शाम को वहां नारे वारे लगाने और पोस्टर वोस्टर चिपकाने। तो मैंने कहा कि ये तो मैं कर ही नहीं सकता हूँ, मैं तो इस हड़ताल के पक्ष में हूँ और आप हड़ताल के खिलाफ वाला करना चाहते हैं। तो उन्होंने कहा ये तो विज्ञापन है, आपको क्या लेना देना। हमने कहा क्यों नहीं लेना देना है। तो कहा कि अरे बहुत समझाया, हम कहे कि आप नहीं करेंगे किसी और को हम करा लेंगे। हमने कहा करा लीजिए, मैं नहीं करूंगा। तो सब काम मैंने छोड़ दिया, पूरा एक वो था। किताबों की तो ये ज्यादा महत्वपूर्ण था क्योंकि इसमें बहुत पैसे थे, किताबों में तो भी कम कम पैसे मिलते थे। विज्ञापन उनसे संबंध भी खराब हो सकते थे आइंदा, लेकिन मेरा अनुवाद इतना अच्छा होता था कि वो संबंध नहीं खराब कर सके। वो फिर मेरे बहुत सारे स्लोगन वगैरह, एक स्लोगन के मिल जाते थे 4,000 5,000 रुपए अगर वो स्लोगन अप्रूव हो गया तो। कभी कभी स्लोगन अप्रूव नहीं भी हुआ तो उसके भी कुछ पैसे मिल जाते थे। एक वो था लोहिया स्कूटर्स करके कानपुर की कोई कंपनी थी, उसका पूरा पूरा एक कैंपेन आता है, एडवर्टाइजिंग एजेंसीज के पास कैंपेन आता है, उसमें करीब 20-30 अलग अलग समय पर रिलीज किए जाने वाले एडवर्टीजमेंट होते हैं। तो वो सब आया हुआ था, उनके लिए मैंने कुछ स्लोगन्स वगैरह तैयार किए थे। साहित्य में रुचि होने की वजह से स्लोगन्स वगैरह भी अच्छे बन जाते थे। वो कंपनी ही बैठ गई, लेकिन उसके भी पैसे मिल गए थे, उतने नहीं मिले जो कंपनी अगर बनती होती। तो इसमें एडवर्टाइजिंग एजेंसी में काफी पैसे मिले। तो मैं यही करता था आकाशवाणी से निकाले जाने के बाद कि घर के खर्च के लिए मैं एडवर्टाइजिंग एजेंसी वाला काम करता था और स्वांतः सुखाय के लिए मैं वो अनुवाद करता था जो मेरी लेखन या अनुवाद, जो किताब मुझे पसंद है वो किताब मैं करता था, बार्गेन भी करता था। अनुवाद मेरे लिए लेखन जैसा ही था। जब मैं तो कहानियां लिखता था और पत्रकारिता कर ही रहा था, तो अनुवाद कहीं से उससे कम नहीं था। तो मैंने कहा इसको पूरा इसके लिए एसर्ट करना जरूरी है, और वो एसर्ट करता रहा। क्योंकि मैं जीवन भर फ्रीलांसर रहा, बीच में मतलब 74 के बाद मैं फ्रीलांसिंग ही करता रहा, क्योंकि 74 के बाद मुझे नौकरी नहीं मिल सकती थी। आकाशवाणी से मैं निकाल दिया गया था। और मेरे मामले को लेकर के मैं 3 बार टर्मिनेट हुआ, 3 बार रीइंस्टेट हुआ। और जब हमारा technical staff All India Radio का ये धमकी देता था कि हम आधे घंटे के लिए ब्लैक आउट कर देंगे, ब्लैक आउट का मतलब आधे घंटे कोई प्रसारण नहीं हो पाएगा अगर टेक्निकल स्टाफ अड़ गया तो मैं रीइंस्टेट हो जाता था। और उसके बाद जब वो ढीले होते थे तो फिर मुझे वो टर्मिनेट कर देते थे। मेरे केस को लेकर के सर्वेश्वर दयाल सक्सेना जी थे उसमें दिनमान में, उन्होंने दो दो बार संपादकीय लिखा, अपना एक कॉलम जो चर्चे और चरखे उनका जो कॉलम था उसमें लिखा था। बहुत सारे अखबारों ने संपादकीय लिखे। दिल्ली यूनिवर्सिटी और जेएनयू के छात्रों और प्रोफेसरों ने करीब 300-350 लोगों ने सिग्नेचर कैंपेन किए थे। वो सब हमारे पास अभी रखा हुआ है, क्योंकि बराबर मैं सोचता हूँ कि कभी लिखूंगा तो इस्तेमाल करूंगा। जिसमें ये सारे लोग थे, प्रकाश कारत और वृंदा कारत और ये सब छात्र थे यहाँ, और ये सीताराम येचुरी वगैरह वगैरह, फिर पंकज सिंह, रमेश दीक्षित, ये लोग तो खैर थे ही, डीपी त्रिपाठी, ये प्रवीर पुरकायस्थ थे, सबके सिग्नेचर वो सब है। तो इस तरह से वो होता रहा। और बीच में मुझे तो उसके बाद मैं फ्रीलांसिंग नहीं करता रहा, नौकरी नहीं मिलेगी ये मुझे पता था। इंडियन एक्सप्रेस अखबार ऐसा था जिसने EMERGENCY का विरोध किया था, इंदिरा गांधी के खिलाफ था। तो मैंने सोचा कि शायद इंडियन एक्सप्रेस में मुझे नौकरी मिल जाए। और इंडियन एक्सप्रेस का प्रजानीति या आसपास, नहीं दोनों में से कंफ्यूजन है, आसपास और या प्रजानीति में से कोई एक साप्ताहिक निकल रहा था। ये संपादक थे प्रभास जोशी जी संपादक थे। तो मंगलेश के वहाँ काम करते थे। मंगलेश ने मुझसे कहा कि आनंद तुम अप्लाई कर दो, तो हमने अप्लाई कर दिया। प्रभास जोशी ने मेरा इंटरव्यू लिया और इंटरव्यू लिया, बातचीत बहुत अच्छी हो गई। लेकिन जब इंटरव्यू अब खत्म हो गई थी तो उन्होंने कहा कि लेकिन बंधु, ऐसे कहा कि लेकिन बंधु, इस बात की क्या गारंटी कि आप यहाँ भी यूनियन बाजी नहीं करेंगे। अब अगर यही बात उन्होंने थोड़ा दूसरे ढंग से कहा होता और यूनियन बाजी नहीं कहा होता तो शायद मुझे ये बात बुरी ना लगती। उन्होंने जब कहा तो मैं समझ रहा था बातचीत खत्म हो गई, अब नियुक्त पत्र मुझे मिलेगा। तो मैंने कहा कि आप ठीक कह रहे हैं। मैंने कहा आप क्या गारंटी देंगे कि आप कोई ऐसी हरकत ना करें कि जिसकी वजह से मुझे यूनियन बाजी करनी पड़े। जोशी जी से तो कई बार हमारे वो सब होते थे, क्योंकि वो तो महान पत्रकार थे, लेकिन घोर ब्राह्मणवादी, घोर वर्ण व्यवस्थावादी, घोर समाज विरोधी, इस दृष्टि से अगर देखें क्या होती है महानता यार। हाँ, सती प्रथा पर हम लोगों ने बहिष्कार किया और 3 साल तक मैं रेगुलर छपता था और नियमित मेरी आमदनी होती थी उससे। नवभारत टाइम्स और दोनों में नियमित आमदनी होती थी, लेकिन सती प्रथा पर खामोश हो जाते तो कुछ नहीं था। कैसे सती प्रथा का वो समर्थन कर रहे हैं। मेरी टाइलर वाले ये है कि राधा कृष्ण प्रकाशन के मालिक थे ओम प्रकाश जी, और वो ओम प्रकाश जी राजकमल प्रकाशन की भी संस्थापक भी थे।
के संस्थापक भी,
ओम प्रकाश जी बहुत सुलझे हुए व्यक्ति थे, बहुत पढ़े लिखे थे। वो लंदन गए हुए थे और वहां से ये किताब लेकर के आए थे, my years in an Indian prison, London से छपी थी। और वो किताब ला करके उन्होंने मुझसे कहा कि आनंद जी जरा इस किताब को आप देख करके बताइए कैसी है। तो वो उन्होंने मुझे दिया और जब मैंने पढ़ना शुरू किया तो मैं एक ही बार में उसको पढ़ गया। तो मैं दूसरे दिन उनसे गया, मैंने कहा कि हाँ ये तो बहुत ही अच्छी किताब है, अगर आप हिंदी में छाप सकें, लेकिन इसका राइट्स वगैरह कैसे लगेगा? कहा मैं ले लूंगा, छापने लायक है? हमने कहा एकदम। तो कहे कि आप अनुवाद करेंगे? हमने कहा बिल्कुल करूंगा। तो कहा कर दीजिए। हमने कहा ठीक है। उन्होंने कहा कि इसे बहुत जल्दी करना होगा। हमने कहा बहुत जल्दी मैं कर दूंगा। और मुझे जाना था गोरखपुर में, मेरी माँ की तबीयत खराब थी और उस समय डायरेक्टर नहीं थी यहाँ से गोरखपुर के, दिल्ली से लखनऊ में ट्रेन बदलनी पड़ती थी, अभी वहाँ छोटी लाइन थी। तो मैंने वो लिया, अनुवाद करने लगा और फिर मैंने प्लान किया कि जाएंगे लखनऊ और दिन भर रहेंगे उसमें, वो जो कमरे होते हैं वेटिंग रूम वाले जो, तो वो कमरा बुक करा लिया वहीं और मैंने कहा दिन भर वहां अनुवाद करूंगा और फिर रात की ट्रेन से गोरखपुर पहुंचूंगा। अम्मा की तबीयत अगर ठीक ठाक होगी तो वहां बैठ के कुछ अनुवाद करूंगा और फिर लौटते समय। तो ऐसे करते हुए बहुत हड़बड़ी में मैंने वो अनुवाद किया, लेकिन बहुत अच्छा अनुवाद था। मुझे भी वो अनुवाद बहुत अच्छा लगता है। हाँ, लोग कहते हैं बहुत अच्छा अनुवाद और बहुत जल्दबाजी में था, लेकिन वही बात है जो उसको पढ़ने से जो एकदम अंदर जो खलबली मची थी उस वजह से वो अनुवाद हुआ।
बहुत अच्छा वो है उसको।
बेचैनियों का।
हाँ, बेचैनियों का अनुवाद था और वो अनुवाद, वो रिकॉर्ड बिक्री भी उनकी हुई थी। जितनी किताबें उन्होंने छापी हैं भारतीय जेलों में 5 साल सबसे ज्यादा बिकी थी। देखिए, 2-3 बातें ऐसी हैं जो सवाल जवाब में ही आ सकती थी, क्योंकि उस समय जब मैं बोल रहा था वो बातें नहीं हुई थी। प्रेरणा की बात जो है, मैं वोले सोयिंका का एक उदाहरण देना चाहता हूं। 1960 में नाइजीरिया को आजादी मिली ब्रिटेन से। 1964 तक वोले सोयिंका एक कवि के रूप में चर्चित हो चुके थे नाइजीरिया के अंदर और अफ्रीकी देशों में। बाहर तो उतना नहीं रहे होंगे, लेकिन अफ्रीकी देशों में। 1964 में नाइजीरिया में चुनाव हुआ। 1966 में आजादी मिली थी, 1960 में आजादी मिली थी, 1966 में वहां सैनिक क्रांति हुई और सैनिक क्रांति 66 में होने के बाद 30 साल तक लगातार सैनिक सरकारें नहीं, 1966 से 1996 तक, 96 तक। लेकिन 1964 में एक इलेक्शन हुआ और इलेक्शन में चुनाव के नतीजे जब आ रहे थे तो वोले सोयिंका, नौजवान वोले सोयिंका एक बंदूक लेकर के वहां की जो राजधानी लागोस थी, लागोस की राजधानी में जैसे ऑल इंडिया रेडियो है वैसे ऑल नाइजीरिया रेडियो जो था, उस रेडियो स्टेशन में घुस गए और उसको जो उद्घोषक था, जो न्यूज रीडर था, उसके हाथ से उन्होंने माइक छीना बंदूक दिखा करके और अनाउंस किया कि ये सारी गलत खबरें आपको दे रहा है, चुनाव में पूरी तरह से रिगिंग हुई है और ये चुनाव फ्रॉड है। नेचुरली उसके बाद उनको गिरफ्तार होना ही था। वोले सोयिंका उस समय गिरफ्तार हो गए। ठीक है, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि ये करना चाहिए, मैं आपको बता रहा हूं कि 1964 में नौजवान वोले सोयिंका ने ये किया। अब उस नौजवान वोले सोयिंका का 30 साल बाद का देखिए, 1996 में सानी अबाचा वहां का डिक्टेटर था जिसने केन सारो-विवा को फांसी दी थी। तो सानी अबाचा की डिक्टेटरशिप, सैनिक तानाशाह के खिलाफ वोले सोयिंका ने गुप्त रेडियो की स्थापना की और गुप्त रेडियो की स्थापना करके देश से बाहर जाकर के और उन्होंने सानी अबाचा के खिलाफ प्रचार किया। यानी 30 साल के वोले सोयिंका और 60-65 साल के वोले सोयिंका की जो वो ऊर्जा थी सत्ता के खिलाफ लड़ने की, उसमें कहीं कोई कमी नहीं आई। और अभी जब ये ये कौन राष्ट्रपति था अमेरिका का जिसको मोदी जी प्रचार कर रहे थे? ट्रम्प। हाँ, अब की बार ट्रम्प सरकार। तो वो ट्रम्प जो था, वोले सोयिंका ने कहा कि अगर, अच्छा, वोले सोयिंका वहां पढ़ाते थे अमेरिका में, ग्रीन कार्ड होल्डर थे और काफी साल से थे, जब से वहां से निकाले गए थे नाइजीरिया से। वोले सोयिंका ने कहा कि अगर ट्रम्प चुनाव जीत गया तो मैं अपना ग्रीन कार्ड यहीं जला के फेंक दूंगा और अमेरिका छोड़ दूंगा। अब इस समय 80-90 साल के करीब उनकी उम्र हो रही है। ट्रम्प चुनाव जीत गया और उन्होंने ग्रीन कार्ड वहीं कैंची से काटा, आग जलाई, प्रेस वालों को बुलाया, सारा सामान वामान लेकर के वो नाइजीरिया लौट गए। तो और ये जितनी बातें मैं कह रहा हूं ये सब आप मतलब इसको वेरीफाई कर सकते हैं अपने अपने सोर्सेज से। आजकल तो दुनिया इतनी छोटी है कि सारे हैं। तो मतलब ये मैं एक लेखक जो नोबेल पुरस्कार विजेता है वोले सोयिंका, वो नोबेल प्राइज फॉर लिटरेचर मिल चुका है। कोई ऐसा नहीं कि मतलब यश लिप्सा हो जिसके लिए वो ऐसा कर रहे हो। दूसरे लेखक चिनुआ एचेबे, चिनुआ एचेबे की अभी कुछ साल पहले मृत्यु हुई है और 2004 में मैं नाइजीरिया में था। मुझे जोगेंद्र यादव हैं, आप जानते होंगे, आप लोग CSDS से जुड़े हुए हैं, हाँ जानते हैं।
हाँ, सब जानते हैं।
तो एक दिन जोगेंद्र यादव जी मुझे मिल गए थे गांधी पीस फाउंडेशन में, बहुत पहले की बात है। तो उन्होंने मुझसे पूछा कि आनंद जी आप, 2004 की बात है, कि आप अफ्रीका जाना चाहेंगे? हमने कहा क्यों नहीं। तो कहा कि फिर आप तैयार हो जाइए। हमने कहा अरे किस लिए? तो कहा नहीं, CSDS से हम लोग एक फेलोशिप आपको देना चाहते हैं अफ्रीका जाने के लिए। हमने कहा अफ्रीका में कहाँ? कहा नाइजीरिया। हमने कहा हाँ ठीक है। वो उनका आखिरी साल था, 10 साल से वो लोगों को भेज रहे थे नाइजीरिया कोई एक्सचेंज प्रोग्राम में। बहरहाल उन्होंने मुझे कहा, हमने पूछा क्या विषय क्या है? कहा जो आप तय करें। हमने कहा मुझे कुछ करना होगा? कहा कुछ नहीं करना होगा, बस आप एक हम लेटर भेजेंगे, आप अपनी सहमत दे दीजिएगा। ठीक। तो मैं चला गया, 4 महीने मैं नाइजीरिया में रहा। जिस समय मैं वहां था उसी समय चिनुआ एचेबे को देश का सर्वोच्च सम्मान मिला था। वो कुछ है आर्डर ऑफ the क्या कुछ इस तरह करके इतना बड़ा सम्मान का नाम है, मतलब अगर लिखें तो वो सम्मान मिला था। और चीनुआ एचेबे ने उस सम्मान को लेने से इनकार कर दिया और उन्होंने पत्र लिखा राष्ट्रपति को, और वो पत्र अखबारों में छपा और वो पत्र बहुत अच्छा था। उस पत्र में उन्होंने लिखा कि ऐसे समय जब देश इतने करप्शन से जूझ रहा हो, जब ये मुसीबतें हों, जब जनता पर इस तरह के अत्याचार हो, जब ह्यूमन राइट्स का इस तरह वायलेशन किया जा रहा हो, जब जितने गरीब लोग हैं उनको तमाम तरह से दंडित किया जा रहा हो और धनी लोगों को पुरस्कृत किया जा रहा हो, ऐसे में यह पुरस्कार लेना मेरी नैतिकता के खिलाफ है, मैं इसे नहीं ले सकता। और उन्होंने वो पुरस्कार नहीं लिया। दूसरी एक चीज और मैं बताऊं, पुर्तगाल के, हमने बताया था कि पुर्तगाल की तीन कॉलोनी थी, अंगोला, मोजाम्बिक और गिनी बिसाऊ। ठीक है, तो अंगोला के पोएट थे अगस्तिनो नेतो, अंगोला के, और मोजाम्बिक के पोएट थे मारियो डसूसा करके, दसूजा, और गिनी बिसाऊ के इंटेलेक्चुअल थे अमिल्कर कबराल। ये लोग लिस्बन राजधानी थी पुर्तगाल का, तो लिस्बन में पढ़ाई करते थे। और वहां चूंकि उसमें वो पुर्तगीज कॉलोनी थे इनके देश, और पुर्तगाल के सत्ता के विरोधी ये लोग थे, उपनिवेशवाद विरोधी थे, ये लड़ाई चलाना चाहते थे, लेकिन प्रतिबंध था कोई पॉलिटिकल संगठन बनाने के लिए। तो इन लोगों ने एक सांस्कृतिक संगठन बनाया वहां पर पुर्तगाल में रह करके, और उस सांस्कृतिक संगठन पुर्तगीज भाषा में उस संगठन का नाम था, जिसका अंग्रेजी में अनुवाद करें तो होगा let us discover Africa. यह जो सांस्कृतिक संगठन था, कालांतर में यही संगठन वहां का लिबरेशन मूवमेंट बना। जैसे उस संगठन में अगस्तिनो नेतो और अमिल्कर कबराल और समोरा मैशेल, जिनकी विमान दुर्घटना मृत्यु हुई थी, जो मोजाम्बिक के राष्ट्रपति थे, जिनकी पत्नी से बाद में नेल्सन मंडेला ने शादी की थी। अगस्तिनो नेतो ने अंगोला जाकर के MPLA नाम से एक संगठन बनाया। MPLA का एब्रीविएशन उसमें होगा, पोर्चुगीज में, अंग्रेजी में होगा, People's Movement for the Liberation of Angola.
और मोजाम्बिक के जो साथी थे उन्होंने अपने देश में जाकर के फ्रेलिमो बनाया, Front for the Liberation of Mozambique. और अमेरिकन कबराल गिनी बिसाऊ में जाकर के PAIGC, यानी African Party for the Independence of Guinea Bissau and Cape Verde. ये तीनों लिबरेशन मूवमेंट हैं, अंगोला, मोजाम्बिक और गिनी बिसाऊ के। और इन तीनों लिबरेशन मूवमेंट ने ही अपने देश को आजादी दिलाई। यानी ये मेरी निगाह में एकमात्र उदाहरण है, दुनिया का हो या ना हो, तीसरी दुनिया के देशों में तो एक ही है कि जहां सांस्कृतिक संगठन का रूपांतरण मुक्ति संगठन के रूप में हुआ। और पहले सांस्कृतिक संगठन बना और वही जो है मुक्ति संगठन बना और मुक्ति आंदोलन ले लिया।
ये भी एक सीखने का विषय।
ये भी एक सीखने का विषय है। देखिए, मैंने जिस इंडिया टुडे का अनुवाद किया था, उससे पहले एक इंडिया टुडे का अनुवाद ओम प्रकाश संगल कर चुके थे, ठीक है ना, वो PPS से छपी थी, रजनी पामदत्त की किताब। लेकिन वो रजनी पामदत्त की जो किताब छपी थी वो ब्रिटिश सरकार द्वारा सेंसर्ड कॉपी थी जो वो छपी थी। मुझे जो पांडुलिपि दी गई करने के लिए वो कंप्लीटली अनसेंसर्ड कॉपी जो थी, जो मैकमिलन ने छापा था। तो मैकमिलन से पहली बार ICHR के एक प्रोजेक्ट के रूप में, Indian Council for Historical Research के एक प्रोजेक्ट के रूप में ICHR से मैकमिलन को वो पांडुलिपि मिली थी। और जब उन्होंने मुझसे पूछा और मैंने कहा कि वो तो छप चुकी है किताब, ओम प्रकाश संगल के अनुवाद तो छपा है, तो कहा नहीं ये अनसेंसर्ड है जो ओरिजिनल वो लिखा था। हमने कहा हाँ बिल्कुल, तब मैंने उसको किया था। देखिए, भाषा का सवाल जो है ना, अब शंकराचार्य अगर किसी डायलॉग में किसी को कुछ बोल रहे हैं, आप अंग्रेजी से इसमें हिंदी अनुवाद कर रहे हैं, तो जाहिर सी बात है कि शंकराचार्य की भाषा कैसी होगी, वो थोड़ी संस्कृत निष्ठ भी हो सकती है, लेकिन इतनी संस्कृत निष्ठ भी ना होगी कि पाठक को उसके लिए डिक्शनरी देखना पड़े, लेकिन कम से कम उर्दू तो नहीं ही होगी। वो ये तो नहीं कहेंगे कि भाई तहजीब सीख कर क्या हो, ऐसे तो नहीं कहेंगे शंकराचार्य, वो कहेंगे शिष्टता होनी चाहिए तुम्हारे अंदर। कोई इंडियन स्टेट का कैरेक्टर दो घटनाओं से मैं आपको बताऊंगा, ठीक है ना। हम लोग देखिए जिंदगी भर इंदिरा गांधी की तानाशाही के खिलाफ लड़ते रहे, और आज की सरकार जो है उसके समर्थक हमको कह देते हैं कि ये तो कांग्रेसी हैं, क्योंकि हम इनकी तानाशाही के खिलाफ लड़ रहे हैं। तो अब इनकी तानाशाही के खिलाफ लड़ रहे हैं तो हम कांग्रेसी हो गए। इंदिरा गांधी की तानाशाही के खिलाफ लड़ते हुए नौकरी भी गंवाई, सब कुछ गंवाया, लेकिन वो नहीं। तो सवाल यह है कि ये ब्लेम तो आपको लेना पड़ेगा, लेकिन मैं इंडियन स्टेट का कैरेक्टर बता रहा हूं। एक छोटी सी घटना से बताऊंगा, हो सकता है कहीं किसी लेख में आपने हमारे कभी पढ़ा भी हुआ हो। ये मैं 1975 में जब EMERGENCY लगी थी, उससे पहले किस्टा गौर और भूमैया नाम के दो नक्सलवादी आदिवासी नौजवान थे आंध्र प्रदेश में, उनको गिरफ्तार किया गया जमींदार की हत्या के आरोप में और उनको फांसी की सजा दी गई। ठीक है, किस्टा गौड़ भूमैया की रिहाई की मांग को लेकर वो थे नहीं वहां, लेकिन कहा गया कि इन्होंने ही षड्यंत्र रचा था जिसकी वजह से आदिवासियों ने हमला किया। किस्टा गौड़ भूमैया की रिहाई की मांग को लेकर हम सब लोगों ने बोट क्लब पर दिल्ली में धरना और प्रदर्शन किया था, और उसमें जॉर्ज फर्नांडीज भी थे उस प्रदर्शन में। उसके बाद जॉर्ज फर्नांडीज के नेतृत्व में एक डेलीगेशन, राष्ट्रपति थे फखरुद्दीन अली अहमद, उनके पास एक ज्ञापन लेकर के गया कि किस्टा गौड़ भूमैया को राष्ट्रपति जीवन दान दे दें, वो नौजवान है और मृत्युदंड न दिया जाए, इसका प्रावधान राष्ट्रपति के पास होता है। उन्होंने एक वो दिया, जॉर्ज फर्नांडीज ने एक उदाहरण दिया एक घटना का जो कुछ ही दिन पहले लखनऊ में हुई थी। लखनऊ में एक नवाब की लड़की थी शमीम रहमानी, उसका प्यार हो गया था एक डॉक्टर गौतम से, ठीक है, और डॉक्टर गौतम ने, मतलब ये त्रिकोण था, डॉक्टर गौतम के बारे में शमीम रहमानी को लगा कि ये मुझसे बेवफाई कर रहा है आदमी, ये किसी और औरत से प्यार कर रहा है। तो एक दिन डॉक्टर गौतम, बहुत संक्षेप में बता रहा हूं, एक दिन डॉक्टर गौतम आए और शमीम रहमानी ने गोली मार दी और डॉक्टर गौतम की मृत्यु हो गई। ठीक है, अब शमीम रहमानी गिरफ्तार हो गई, शमीम रहमानी को आजीवन कारावास की सजा हुई या छोटे लोअर कोर्ट से मृत्युदंड वगैरह। तो राज्यपाल ने, मतलब राष्ट्रपति के अधिकार को लेकर के राज्यपाल ने उनको उसी समय क्षमादान किया था। तो जॉर्ज फर्नांडीज ने उसी घटना को याद दिलाया फखरुद्दीन अली अहमद को कि अभी अभी यूपी में ऐसा हुआ है, आपने शमीम रहमानी को माफ किया है।
फखरुद्दीन अली अहमद यह सुनते ही, जो कि बड़े आराम से सब सुन रहे थे, गुस्से से आग बबूला हो गए। उनका क्या बात आप कर रहे हैं, वह एक खानदानी लड़की है, उससे गलती हो गई हो गई, ये लोग तो जराइम पेशा हैं, ये तो उस क्लास से आते हैं जिसमें यही सब होता है। ये इंडियन स्टेट का कैरेक्टर है, समझे ना। देश का राष्ट्रपति जो फर्स्ट सिटीजन है वो ये कह रहा है। ठीक, एक दूसरी घटना और मैं बताता हूं, इससे हल्की है लेकिन वो भी आप लोगों के जानने लायक है। 1990 में भूटान की जनता ने राजतंत्र के दमन के खिलाफ और अपने मिनिमम ह्यूमन राइट्स के लिए आंदोलन चलाया। कहा कि ये वो बन जाए, ह्यूमन राइट्स कमीशन बन जाए, संविधान की मांग की। राजा ने उस आंदोलन का बहुत जबरदस्त दमन किया और उसके नतीजे के तौर पर करीब 1.5 लाख लोग वो जो है रिफ्यूजी बन करके उन्होंने अपने देश से खदेड़ दिया। अच्छा, भारत की सीमा लगी हुई है भूटान से, तो खदेड़ दिया तो लोग भाग करके इंडिया आए और इंडिया की जो BSF और बॉर्डर वो सब थी CRPF, उन्होंने उनको मवेशियों को तरह ट्रक में लादा और Nepal की सीमा में छोड़ दिया कि क्योंकि वो दक्षिणी भूटान के थे जो नेपाली मूल के थे, उनको वहां लोत्सोम्पा कहते हैं वहां की भाषा में, तो उनको छोड़ दिया। अब उसके बाद से जब बातचीत होती थी तो इंडिया हमेशा ये कहता था कि ये बाइलेटरल इशू है बिटवीन Nepal एंड भूटान। और वो शरणार्थियों के जो लीडर्स कहते थे कि भाई ये बाइलेटरल इशू है ही नहीं है, हमारी सीमा लगी ही नहीं है Nepal से, हम Nepal में कैसे उड़ के थोड़े आएंगे, हम तो इंडिया में आए और इंडिया से आपने लाद के हमको यहाँ भेज दिया। अब ये जॉर्ज फर्नांडीज, I.K. Gujral या जितने भी यहाँ के ह्यूमन राइट्स के चैंपियन होते थे, जब वो सरकार में नहीं होते थे तो वो इनकी मांग को लेकर के हमेशा आवाज उठाते थे। 20 साल तक उनका स्ट्रगल चला। पहले दिन से उस स्ट्रगल के साथ मैं जुड़ा था। मैंने भूटान सॉलिडारिटी नाम का एक संगठन यहाँ बनाया, जस्टिस कृष्णा अय्यर उसके पैट्रन थे, मैं कन्वेनर था। तमाम जो यहाँ के लोग थे वो मतलब बड़े बड़े लोग, न्यायाधीश वगैरह रिटायर्ड, वो सब उसके मेंबर थे। हम लोगों ने कितना आंदोलन किया, 20 साल में हर पार्टी की सरकार रही भारत में, उनका आंदोलन 20 साल चला। 20 साल बाद उस आंदोलन की परिणति क्या हुई कि वो थर्ड कंट्री सेटलमेंट के नाम पर दुनिया के 6 बड़े देशों ने इन रिफ्यूजीज को ले जाकर के अपने यहाँ बसाया, और भारत सरकार ने एक बार भी राजा से नहीं कहा कि वो इनको वापस ले ले, और सब पार्टी की सरकार रही। यहां तक कि जिस समय उनके लीडर रोंगथोंग किनले दोरजी तिहाड़ में बंद थे, तिहाड़ में बंद थे रोंगथोंग किनले दोरजी, उस समय इंडिया का होम मिनिस्टर सीपीआई के इंद्रजीत गुप्ता थे, देवगौड़ा की सरकार थी, इंद्रजीत गुप्ता सीपीआई के, और वो होम मिनिस्टर थे, और रोंगथोंग किनले दोरजी बंद हुए। रोंगथोंग किनले दोरजी की रिहाई को लेकर के हम लोगों ने तिहाड़ के बाहर 15 अगस्त 1957 के रात में, 50 साल जब पूरे हो गए थे आजादी के, और लता मंगेशकर रात में 12 बजे संसद में गीत गा रही थी, उस समय हम लोग वहां पर बैठे हुए थे धरने पर, और हमारे साथ 18 एमपी बैठे थे, जिसमें जॉर्ज फर्नांडीज भी थे, नीतीश कुमार थे, एक दिग्विजय सिंह बिहार के थे जिनकी डेथ हो गई वो थे, इन्हीं की पार्टी में समता पार्टी में वो थे जो वहां के माफिया हैं, आनंद मोहन सिंह थे, और भी बहुत सारे, कुल मिला के 18 एमपी थे, सब फोटो हमारे पास है। ये लोग थे और वो नहीं गए, इन लोगों ने बायकॉट किया संसद का, और हमारी सॉलिडारिटी में लोग बैठे रहे रोक के लिए। वही बाद में जब अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार आई, सबसे ज्यादा पावरफुल ये बन गए जॉर्ज फर्नांडीज, इन्होंने इस विषय पर मुझसे बात करना बंद कर दिया। तो सब लोग जितने भी निकाले गए थे वहां से सब हिंदू थे, और इन सब लोगों ने जाकर के इनके कुछ प्रतिनिधियों ने अपने को एकदम हिंदू कहते हुए अशोक सिंघल से मुलाकात की। अशोक सिंघल ने कहा, जो बीएसपी के लीडर थे, अशोक सिंघल ने कहा कि ठीक है, मैं राजा से बात करूंगा कि वो ले ले। तो अशोक सिंघल गए मिलने, राजा ने, वो फोटो मेरे पास है, राजा ने चांदी का जय श्री राम वाला एक ईंट बना करके अयोध्या में मंदिर के निर्माण के लिए अशोक सिंघल को भेंट कर दिया। कोई बात ही नहीं की इसने रिफ्यूजी प्रॉब्लम पर। मतलब आप कहां तक सुनेंगे इतनी, और ये सब चीजें वो हैं प्रमाण के साथ मौजूद हैं, समझे ना। तो 20 साल में आई के गुजराल वो थे, विदेश मंत्री थे, ठीक है। मैं, स्वामी अग्निवेश और एक अरुण कुमार सिंह, स्वामी अग्निवेश का निधन हो गया, मैं जिंदा हूं, अरुण कुमार सिंह जिंदा है शायद। तो हम 3 लोग गए उनसे मिलने, बात करने, विदेश मंत्री के रूप में।
नॉर्थ ब्लॉक में। जैसे ही हम लोग बैठे, हमसे तो हम लोगों से तो मिलता नहीं गुजराल, क्यों मिलता? स्वामी अग्निवेश की वजह से मिल गया था। तो स्वामी अग्निवेश ने कहा कि गुजराल साहब, चाय वाय पीने के बाद, गुजराल साहब ये भूटान के जो वो हैं, स्वामी जी मैं आपकी बहुत इज्जत करता हूँ, भूटान पर कोई बात नहीं। स्वामी जी ने कहा नहीं नहीं कोई बात नहीं मैं कर रहा हूँ, मैं आपको बता रहा हूँ कि थोड़ी सी वो है, अगर आप मदद करें तो भूटान के शरणार्थियों का, नहीं भूटान पर कोई बात नहीं। तो हमने कहा, मैं भी बैठा हुआ था, तो मैंने कहा कि आप किस आदमी से बात कर रहे हैं, स्वामी अग्निवेश से आप किस आदमी से बात कर रहे हैं, ये हमारे देश का विदेश मंत्री है और ये कह रहे हैं भूटान पर किस बात, तो हम क्या मौसम के बारे में बात करने आए हैं, फूल पत्तियों के बारे में? बहुत गुस्सा होने लगा। गुजराल ने कहा कि आप मुझे राजनीति सिखाएंगे मुझसे, आपको पता है बर्मा ऐसे घेरे हुए है, चीन ऐसे घेरे हुए है और ये ऐसे घेरे हुए है और तिब्बत से ये है, हमें देखना है, हमें जब यहाँ बैठाया गया है तो हमें भारत की राष्ट्रीय हित को देखना है। तो हमने कहा तो आप राजा का साथ दे रहे हैं तो राष्ट्रीय हित है? कहा हाँ बिल्कुल राष्ट्रीय हित है। हमने कहा राष्ट्रीय हित नहीं है, संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद की एक सीट का वो एक वोट है। तो कहे कि हाँ आप बहुत राजनीति जानते हैं। अब बात हमसे होने लगी, तो हमने कहा नहीं यही है। तो कहे मैं राष्ट्रीय हित देखता हूँ। हमने कहा चलिए आप राष्ट्रीय हित देखते हैं, मैं राजा के खिलाफ हूँ, तो मैं राष्ट्र विरोधी हुआ। तो कहा आप जो चाहे समझें। हमने कहा अगर आप राजा के साथ हैं और वो राष्ट्रीय हैं तो मैं राष्ट्र विरोधी हुआ, तो आप मुझे अरेस्ट करिए। तो कहा आप जाइए अपना काम करिए, मुझे अपना काम करने दिए। स्वामी जी कहाँ आप लेकर के चले आए लोग, बात यहाँ खत्म हुई थी। तो ये है, मतलब मैं बता रहा हूँ कि स्टेट का कैरेक्टर ये है।